हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है CSS के अंदर flexbox से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट थे, यानी एक प्रकार से flexbox का चैप्टर फिनिश हो चुका है, उससे रिलेटेड आज हम प्रैक्टिस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, जिससे आपके सारे कॉन्सेप्ट फिर से रिवाइज हो जाएंगे और जो भी चीज़ें छूट गई होंगी वो अच्छे से समझ में आ जाएंगी। यहाँ पर हम देखने वाले हैं जो हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, recreate the following layout using flexbox as closely as possible. यानी कि हमें ज़्यादातर यहाँ पर क्या ध्यान देना है कि जितना हो सके उतना हमें flexbox प्रॉपर्टी को ही यूज़ करके इस लेआउट को क्रिएट करना है। अब इस लेआउट को क्रिएट करने के लिए यहाँ पर कुछ चीजें दी गई हैं। Take the container height and width as 400 pixels, यानी कि हमें क्या करना है, जो कंटेनर ड्यू होगा उसकी हाइट एंड विड्थ को क्या रखना है, 400 पिक्सल्स लेना है। उसके बाद उसके अंदर जो भी हमारे फ्लेक्स आइटम्स होने वाले हैं, यानी कि जो चाइल्ड एलिमेंट है उसकी हाइट एंड विड्थ को एज 100 पिक्सल्स रखना है, यानी 100 पिक्सल्स हाइट होगी और 100 पिक्सल्स ही क्या होगी, विड्थ होगी। और उसके अंदर जो भी यहाँ पर आप 1 2 3 4 या फिर आप इसको 1 2 इसको इंग्लिश में भी आप लिख सकते हैं, जैसे भी आप रखना चाहें इसके अंदर, वैसे आप यहाँ पर कुछ टेक्स्ट भी लिख सकते हैं अपने हर एक इंडिविजुअल चाइल्ड ड्यू के अंदर। तो यहाँ से उसकी फॉन्ट की साइज क्या रखनी है, यानी font size of text as 50 pixels, यानी कि उसकी जो फॉन्ट की साइज रखनी है वो 50 पिक्सल्स के इक्वल रखनी है। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर एक कंटेनर ड्यू है, कंटेनर ड्यू को यहाँ पर एक बॉर्डर दिया गया है अगर आप ध्यान से देखें तो। उसके बाद इसके अंदर जो हमारे फ्लेक्स आइटम्स है, फ्लेक्स आइटम्स कहने का क्या मतलब है, जो हमने यहाँ पर चाइल्ड ड्यू को क्रिएट कर रखा है, हर एक इंडिविजुअल ड्यू की यहाँ पर हाइट एंड विड्थ जो है वो 100 100 पिक्सल्स के इक्वल है और उसके अंदर जो भी टेक्स्ट आपने राइट किया हुआ है उसकी जो साइज रखनी है वो 50 पिक्सल्स के इक्वल रखनी है। और जो हमारा कंटेनर ड्यू है उसको अगर आप देखें तो कंटेनर का जो यहाँ पर बैकग्राउंड कलर है वो क्या है, व्हाइट है, बट जो हमारे चाइल्ड है उन सभी का बैकग्राउंड कलर यहाँ पर क्या है, ग्रे है। एंड जो फॉन्ट का कलर है, यहाँ पर जो भी फॉन्ट आपने लिखा हुआ है उसका जो टेक्स्ट कलर है वो क्या है, यहाँ पर ब्लैक है। तो इस प्रकार का एक लेआउट हमें क्रिएट करना है। और यहाँ से कंटेनर को अगर आप देखें तो ये कुछ राउंड शेप में है, यानी कि इसको बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी भी यहाँ पर क्या की गई है, दी गई है, और इसका कलर भी यहाँ पर क्या किया गया है, चेंज किया गया है। तो इस प्रकार का लेआउट हमें क्या करना है, डिजाइन करना है। ये सारी चीजें यहाँ पर तो हम एक सिंपल सा एक कंटेनर ड्यू को क्रिएट करने वाले हैं, उसके अंदर कुछ आइटम्स को हम प्लेस करने वाले हैं। लेकिन ये सारी चीजें जब भी आप किसी भी वेबसाइट को क्रिएट करते हैं तो उस कंडीशन पे मल्टीपल इमेज आपको देखने को मिलती हैं, यानी मल्टीपल कार्ड आप क्रिएट करते हैं। लेकिन उन सभी कार्ड को किस प्रकार से हम अपनी वेबसाइट के अंदर एक लाइन के अंदर किस प्रकार से हम उसको डिस्प्ले करवाते हैं, उसकी जो भी उसकी एक्चुअल की हाइट एंड विड्थ होती है उसके हिसाब से, वो सारी चीजें यहाँ से आपको समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ से आपको इसको हल्के में नहीं लेना है कि सिर्फ यहाँ पर एक सिंपल सा लेआउट क्रिएट किया गया है, क्योंकि ये वेबसाइट में आपको काफी ज्यादा हेल्प करेगा जब भी आप अपनी इमेज को क्रिएट कर रहे होंगे, उनको किस प्रकार से हम प्लेस करते हैं, उनकी प्रॉपर जो भी हाइट एंड विड्थ होती है उसके हिसाब से, तो ये सारे कॉन्सेप्ट यहाँ से क्लियर होने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर करने क्या वाले हैं, यहाँ पर html file के अंदर हम आ जाते हैं और यहाँ से हम क्रिएट कर लेते हैं। सबसे पहले बॉयलर प्लेट कोड को जनरेट करते हैं। उसके बाद यहाँ से हम टाइटल दे देते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन। प्रैक्टिस क्वेश्चन हमने यहाँ से क्या दे दिया, एक टाइटल दे दिया। उसके बाद बॉडी टैग के अंदर आएंगे और यहाँ से हमें पता है कि एक हमें ड्यू क्रिएट करना है, कंटेनर ड्यू। तो यहाँ से हमने एक कंटेनर ड्यू क्रिएट कर लिया और इसको हम एक आईडी दे देते हैं। यहाँ से आईडी हमने क्या दिया, यहाँ से हमने आईडी दे दिया कंटेनर, कंटेनर नेम की हमने आईडी दे दी। अब इसके अंदर टोटल 9 ड्यू को क्रिएट करना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखें तो टोटल 9 चाइल्ड यहाँ पर क्रिएट किए गए हैं इस कंटेनर के अंदर। तो यहाँ से हम क्या करने वाले हैं, हर एक ड्यू को हम यहाँ पर एक क्लास नेम रख देने वाले हैं, तो डॉट, और उसके बाद हमने यहाँ से क्लास नेम ले लिया बॉक्स नेम का, और इसको मैंने इंटर किया तो फर्स्ट वाला ड्यू यहाँ पर क्या हो गया है, क्रिएट हो गया है। इसको हमने जो नंबर दिया वो 1 दे दिया। इसी प्रकार से और भी क्रिएट कर लेते हैं बॉक्स। उसके बाद इसको हमने नंबर दे दिया सेकंड। इसके बाद थर्ड वाले को भी क्रिएट कर लेते हैं और सेम क्लास देने वाले हैं सभी को, क्योंकि जो सभी की स्टाइलिंग है वो सेम है। थर्ड दे दिया और इसी प्रकार से यहाँ से फोर्थ, इसको हमने फोर्थ दे दिया और इसके बाद सिक्स्थ को क्रिएट कर लेते हैं, या फिर इसी को हम क्या कर लेते हैं, कॉपी पेस्ट कर लेते हैं यहाँ से कंट्रोल बी, और इसके बाद फोर्थ के बाद यहाँ से फिफ्थ कर देंगे, इसको सिक्स इस प्रकार से, और इसे 7, और यहाँ से हम 8, यहाँ से इसको 8 दे दिया और इसको हमने 9 दे दिया। टोटली 9 चाहिए हमें, तो इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। और यहाँ से हम क्या करने वाले हैं, राइट क्लिक करके फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर देंगे, सारी चीजें ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएंगी यहाँ पर। उसके बाद अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमने ड्यू को क्रिएट कर लिया। अभी के लिए अगर यहाँ से हम देखें तो यहाँ से रिफ्रेश करते हैं तो कुछ भी यहाँ पर इसको हाइट एंड विड्थ नहीं दी गई है इंडिविजुअल ड्यू को, तो उस कंडीशन पे सिर्फ हमें यहाँ पर नंबर से दिखाई दे रहे हैं 1 2 3 4 इस प्रकार से। अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, कंटेनर के लिए स्टाइलिंग को सेट करने वाले हैं, जिसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ से flex practice.css file को क्रिएट कर रखा है। इस फाइल को हम लिंक कर लेते हैं। तो लिंक करने के लिए यहाँ से हम लिंक टैग का यूज करते हैं और इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ से रिलेशन में हम क्या बताते हैं, स्टाइल शीट का रिलेशन बताते हैं और यहाँ से हमने रिलेशन में स्टाइल शीट दे दिया। उसके बाद href के अंदर हम यहाँ पर क्या देने वाले हैं, जो भी हमारी CSS file का नेम होगा, तो यहाँ से फ्लेक्स, उसके बाद फ्लेक्स यहाँ से practice.css, ये हमारी फाइल है, इस फाइल को हमने यहाँ से लिंक कर दिया। अब यहाँ पर CSS की फाइल लिंक हो चुकी है। अब यहाँ पर हम करने क्या वाले हैं, जो हमारा कंटेनर है, कंटेनर को हमने ID दे रखी है, यानी कि इस डिव को ID दे रखा है, तो इस ID को हम यहाँ से ले लेते हैं और यहाँ से ID selector का यूज करेंगे। और इसके बाद ID selector के अंदर सबसे पहले हमें पता है जो हमारा कंटेनर है इसकी हाइट एंड विड्थ को 400 पिक्सल्स के इक्वल ही रखना है। तो यहाँ से अभी के लिए हम यहाँ पर इसकी हाइट को सेट कर देते हैं। हाइट को क्या लिया हमने यहाँ से 400 पिक्सल्स के इक्वल सेट कर दिया एंड इसकी विड्थ को भी हमने सेट कर दिया टू 400 पिक्सल्स के इक्वल। उसके बाद यहाँ से हम इसको एक बॉर्डर दे देते हैं, तो यहाँ से एक बॉर्डर सेट कर दिया हमने, बॉर्डर 2 पिक्सल्स का हमने सेट कर दिया। उसके बाद इसको हमने एक सॉलिड बॉर्डर सेट किया। उसके बाद इसको हम एक कलर देने वाले हैं लाइट सी ग्रीन, यहाँ से हम एक कलर दे देते हैं और इसको हमने सेव किया। सेव करने के बाद जैसे ही पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक बॉर्डर क्या हो चुका है, यहाँ पर आ चुका है। ये पूरा का पूरा हमारा क्या है, कंटेनर एरिया है। इंस्पेक्ट करके अगर आप इसको देखते हैं तो यहाँ से आपको ये समझ में आ जाएगा कि एक पूरा का पूरा जो है हमारा ये क्या है, कंटेनर बॉक्स है। यहाँ से ये पूरा कंटेनर एरिया है जिसको यहाँ पर जो भी हाइट एंड विड्थ दी गई है वो यहाँ पर क्या हो रही है, डिस्प्ले हो रही है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, अब इसको थोड़ा सा हमें क्या करना है, कर्व करना है, यानी साइड साइड से, कॉर्नर से। तो उसके लिए हम किसका यूज करते हैं, बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी का यूज करते हैं। तो बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी को ले लेते हैं, 10 पिक्सल्स के इक्वल हम इसको राउंड कर देते हैं और इसको हमने सेव किया। सेव करने के बाद अभी ये जो कॉर्नर है ये बिल्कुल शार्प है, लेकिन जैसे ही हमने रिफ्रेश किया यहाँ से आप देख सकते हैं ये कॉर्नर क्या हो गए हैं, राउंड शेप में यहाँ पर डिस्प्ले होने लगे हैं। अब इसको जो हमारा यहाँ पर कंटेनर है इसको हम डिस्प्ले फ्लेक्स कर देते हैं, यानी कि अपने कंटेनर को डिस्प्ले क्या कर देते हैं, यहाँ से फ्लेक्स कर देते हैं, क्योंकि हमें फ्लेक्सिबल लेआउट क्या करना है, क्रिएट करना है। और यहाँ से हमने पेज को रिफ्रेश किया तो ये हमारा डिस्प्ले फ्लेक्स हो गया। बाय डिफॉल्ट जो हमारी डायरेक्शन होती है वो क्या होती है, रो हो जाती है। जब भी हम डिस्प्ले फ्लेक्स करते हैं अपने कंटेनर को तो उस कंडीशन पे जो भी हमारे आइटम्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, रो डायरेक्शन में आ जाते हैं, यानी कि left to right main direction में आ जाते हैं। तो इस प्रकार से हमारे सारे के सारे जो भी इसके अंदर आइटम्स हैं वो कैसे आ गए हैं, यहाँ पर अगर आप देखें तो एक सिंगल लाइन के अंदर आ चुके हैं। उसके बाद अब हमें क्या करना है, इसको हम एक बैकग्राउंड कलर यहाँ पर दे देते हैं। जो हमारा कंटेनर है बाय डिफॉल्ट तो व्हाइट ही है, लेकिन हम इसको एक बैकग्राउंड कलर भी यहाँ से सेट कर देते हैं। तो बैकग्राउंड कलर हमने यहाँ से क्या सेट कर दिया, टू व्हाइट कलर सेट कर दिया। उसके बाद हमें क्या करना है, कलर सेट कर दिया। उसके बाद फ्लेक्स रैप को हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से फ्लेक्स रैप को हम रैप रखने वाले हैं। यहाँ से हमने रैप कर दिया और इसके बाद इसको हमने सेव किया। सेव करने के बाद यहाँ से पेज को रिफ्रेश किया, कुछ भी चेंज नहीं आ रहा है। इसके लिए सबसे पहले अभी हम क्या करने वाले हैं, फ्लेक्स रैप को अभी से यहाँ से हम हटाते हैं। सबसे पहले हम क्या सेट कर लेते हैं, जो भी हमारे कंटेनर के अंदर एलिमेंट्स हैं यानी फ्लेक्स आइटम्स हैं, इन सभी के लिए हम कुछ प्रॉपर्टी को यहाँ पर सेट करने वाले हैं। बॉक्स यहाँ पर हमने क्लास दिया हुआ है तो क्लास सेलेक्टर को लेंगे, तो यहाँ से हमने क्या ले लिया, बॉक्स। उसके बाद इसके लिए हम प्रॉपर्टी क्या सेट करने वाले हैं, हर एक इंडिविजुअल ड्यू की जो हाइट एंड विड्थ है वो 100 100 पिक्सल के इक्वल रखनी है। तो यहाँ से हमने क्या ले लिया, जो हाइट सेट किया वो 100 पिक्सल्स के इक्वल रखा और इसके बाद जो भी विड्थ सेट किया वो भी क्या है, 100 पिक्सल्स के इक्वल है। और इसके बाद हमने इसको सेव किया। सेव करने के बाद अभी के लिए पेज को रिफ्रेश करेंगे तो कोई चेंज यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। सिर्फ इतना चेंज आ रहा है कि सभी ने अपनी हाइट एंड विड्थ को ले लिया है और इस कंटेनर के अंदर उनकी जो भी हाइट एंड विड्थ थी अवेलेबल वो क्या हो चुकी है, यहाँ पर मिल चुकी है। उसके बाद अब हमें क्या करना है, हम चाहते हैं कि दिखाई देना चाहिए हमें कि कितनी हाइट लिया है, कितनी विड्थ लिया है, तो उस कंडीशन पे हम इसको एक बैकग्राउंड कलर दे देते हैं। बैकग्राउंड कलर हमने क्या सेट कर दिया, ग्रे सेट कर दिया। उसके बाद सेव किया। सेव करने के बाद अब जैसे ही रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इतनी एरिया ये क्या किया हुआ है, जो भी हमारे इंडिविजुअल ड्यू हैं वो ले रखे हैं। लेकिन अब इन सभी के लिए हम एक बॉर्डर सेट करने वाले हैं, तो यहाँ से हमने क्या सेट कर दिया, बॉर्डर सेट कर दिया। बॉर्डर हमने 2 पिक्सल्स का दे दिया, 2 पिक्सल्स वो भी सॉलिड बॉर्डर हमने यहाँ से दिया और ब्लैक कलर का हमने यहाँ से बॉर्डर सेट कर दिया। सेव किया। सेव करने के बाद रिफ्रेश करेंगे तो अब यहाँ से हर एक इंडिविजुअल ड्यू के लिए जो भी हाइट एंड विड्थ सेट हुई है वो यहाँ पर क्या हो रही है, डिस्प्ले हो रही है। अभी के लिए इसको अगर आप इंस्पेक्ट करते हैं उसके बाद चेक करते हैं तो यहाँ पर हमने जो हाइट एंड विड्थ दी हुई थी वो हर एक इंडिविजुअल आइटम को नहीं मिल रही है। यहाँ पर अगर आप देखें इसकी हाइट तो यहाँ पर मिल रही है लेकिन जो विड्थ है वो क्या नहीं हो रही है, यहाँ पर अवेलेबल ना होने के कारण काफी कम कम विड्थ यहाँ पर मिल रही है। लेकिन हम चाहते हैं जो भी इंडिविजुअल आइटम्स के लिए विड्थ एंड हाइट सेट की गई है वो उसको प्रॉपर मिलनी चाहिए। तो उस कंडीशन पे हम क्या सेट कर देते हैं, अपने कंटेनर के लिए हम फ्लेक्स रैप प्रॉपर्टी को यूज करते हैं। तो यहाँ से हम क्या कर देंगे, रैप कर देंगे। अगर कंटेनर के अंदर यहाँ पर जितनी अवेलेबल स्पेस होती है वो मिलनी चाहिए इंडिविजुअल ड्यू को, अदरवाइज हमारे ड्यू क्या आ जाने चाहिए, नेक्स्ट लाइन के अंदर आ जाने चाहिए। पेज को रिफ्रेश किया तो इस प्रकार से हमारे हर एक इंडिविजुअल ड्यू नेक्स्ट लाइन के अंदर आ चुके हैं। इस ड्यू को अगर आप देखें तो इसकी जो भी प्रॉपर यहाँ पर हाइट एंड विड्थ है वो क्या हो रही है, यहाँ पर डिस्प्ले हो रही है। इसके जूम को हम 100% यहाँ पर रखते हैं तो उस कंडीशन पे आप देख सकते हैं यहाँ पर हाइट एंड विड्थ क्या हो रही है, मिल रही है इस प्रकार से। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, हाइट एंड विड्थ मिल रही है लेकिन अभी यहाँ पर हम चाहते हैं कि हर एक इंडिविजुअल आइटम्स के अंदर जैसे यहाँ पर स्पेस क्रिएट हुआ है इस प्रकार से स्पेस भी क्रिएट हो जाना चाहिए। तो उस कंडीशन पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले स्पेस के लिए हम यहाँ पर क्या कर देंगे, जस्टिफाई कंटेंट। यहाँ से हमने क्या कर दिया, जस्टिफाई कंटेंट हमने यहाँ से स्पेस इवनली कर दिया। उस कंडीशन पे इक्वली इक्वली यहाँ पर स्पेस क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा हर एक आइटम्स के लिए। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ से ये क्या हो चुका है, डिवाइड हो चुका है। अब इसके बाद जो भी यहाँ पर आइटम्स हैं अंदर, उसको हम कहाँ पर रखना चाहते हैं, यहाँ पर सेंटर में रखना चाहते हैं। तो इसके लिए हम क्या सेट करेंगे, अलाइन आइटम प्रॉपर्टी को हमने पढ़ रखा है, तो यहाँ से अलाइन आइटम्स प्रॉपर्टी हमने क्या कर दिया, टू सेंटर सेट कर दिया। और इसके बाद हमने इसको सेव किया। सेव करने के बाद पेज को रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ से जो हमारे आइटम्स थे वो क्या हो गए हैं, सेंटर में आ चुके हैं। लेकिन अभी इसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ था, यहाँ से अलाइन आइटम्स करने पर क्या हो रहा है, जो भी हमारे फ्लेक्स आइटम्स थे वो सेंटर में हुए हैं, इस कंटेनर के अंदर वो सेंटर में हो चुके हैं। लेकिन जो यहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ है इसकी साइज को हम थोड़ा सा इंक्रीज करने वाले हैं 250 पिक्सल्स के इक्वल, और इसको भी हम सेंटर में प्लेस करने वाले हैं। तो उसके लिए हम क्या यूज करने वाले हैं, यहाँ पर आ जाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से सेट कर लेते हैं जो फॉन्ट साइज है उसको हमने क्या सेट कर दिया, 50 पिक्सल्स के इक्वल, और इसको सेव किया। सेव करने के बाद यहाँ से चेक करेंगे तो इसकी जो साइज है वो क्या हो गई है, यहाँ से इंक्रीज हो गई है। अब इसको हमें सेंटर में लाना है, तो उस कंडीशन पे हम इसको टेक्स्ट अलाइन क्या कर देंगे, टू सेंटर कर देंगे। तो इस कंडीशन पे हमारे जो भी टेक्स्ट होंगे वो क्या हो जाएंगे, सेंट्रलाइज हो जाएंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं सारे के सारे हमारे टेक्स्ट जो थे वो क्या हो गए हैं, सेंटर में आ चुके हैं। तो इस प्रकार से अगर आप दोनों यहाँ पर इस लेआउट को देखते हैं और इस लेआउट को देखते हैं तो दोनों सिमिलर तरीके से यहाँ पर क्या हो रहे हैं, क्रिएट हो चुके हैं। तो ये सारी चीजें कब वर्क करती हैं, जब भी आप किसी भी वेबसाइट को ओपन करते हैं। मान लीजिए हमने इस यहाँ पर किसको ओपन कर लिया, यहाँ से अमेजन की वेबसाइट को यहाँ से हमने क्या कर लिया, ओपन कर लिया। अब यहाँ पर हम आपको दिखाने वाले हैं कि किस प्रकार से अगर आप यहाँ पर देखते हैं जो कार्ड क्रिएट किए गए हैं, जैसे हमने वहां पर सिंपल सा आइटम्स को फ्लेक्स बनाकर किस किस प्रकार से प्लेस किया हुआ है, ये सारे कार्ड भी उसी लेआउट में प्लेस किए जाते हैं, यानी सारी प्रॉपर्टी वही यूज की जाती हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जब भी आप किसी भी वेबसाइट को बिल्ड करेंगे तो वहां पर काफी ज्यादा हेल्प कर रही होंगी ये सारी चीजें जो हमने अभी यहाँ पर सीखा हुआ है। लेआउट सेम होने वाला है, बट यहाँ पर हमने जो यहाँ पर विड्थ रखी हुई है, हाइट रखी हुई है, वो यहाँ पर हमने यहाँ पर अपने हिसाब से रखी हुई है। लेकिन अगर आप किसी भी वेबसाइट को चेक करते हैं तो उसके हिसाब से आप उसको क्या कर सकते हैं, प्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ से ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा कि हर एक इंडिविजुअल आइटम्स को हम किस प्रकार से उसकी प्रॉपर हाइट एंड विड्थ के हिसाब से कंटेनर के अंदर क्या कर सकते हैं, प्लेस कर सकते हैं। जितनी अवेलेबल स्पेस होती है उतनी लेना चाहिए, अदरवाइज हमारे जो आइटम्स हैं वो फ्लेक्स रैप की हेल्प से क्या हो जाने चाहिए, रैप हो जाने चाहिए, यानी नेक्स्ट लाइन में चले जाने चाहिए। ये था आज का हमारा टॉपिक। I hope दोस्तों अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के पास शेयर करना।